हेलो गाइस, प्राचीन भारतीय ग्रंथ वेद संहिता में लिखा हुआ है, ना पापासह मना महेना, अर्थात हम पापी होकर भी मनन नहीं करते। जो प्राचीन ग्रंथ है, भारतीय ग्रंथ है वेद संहिता, उसमें जो ऋषि मुनि की प्रार्थना है, उसमें मंत्र है, श्लोक है कि न पापासह मना महेना, अर्थात हम पापी होकर भी मनन नहीं करते। ऋषि मुनि इस बात को अंगीकार करते हैं, एडमिट करते हैं कि हम पापी हैं और हमें इस बात पर विचार करना चाहिए, इस पर हमें ध्यान करना चाहिए और पापों से मुक्त होने के लिए, पापों से हमें कैसे पाप, पाप में जीवन से हम निकलें, इस पर हमें मनन करना चाहिए, विचार करना चाहिए, है ना? कौन है जो हमें पापों से मुक्त करेगा, कैसे हम इस पाप में दशा से बाहर आ सकते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है, आप ध्यान से इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें। तो गाइस, आप अपने जीवन को आप इवेल्युएट करें, मूल्यांकन करें, क्योंकि मैं बहुत से लोगों से मिलता हूं और मैं उनसे बातचीत करता हूं कि क्या आपने अपने पापों की क्षमा के लिए आपने प्रार्थना की है? तो लोगों का जो प्रत्युत्तर होता है वो इस प्रकार से होता है कि पाप, मैंने कौन सा पाप किया है, नहीं नहीं, मैं, मैंने तो कोई गलती नहीं की, मैंने कोई पाप गुनाह नहीं किया है। सही बात है। फिर मैंने लोगों के प्रत्युत्तर को सुनने के बाद में मैंने फिर शास्त्रों का और भी मैंने अध्ययन किया कि सही में ये लोग कहते हैं कि मैंने कोई पाप नहीं किया है, है ना, क्योंकि इनके पास पाप की कोई पहचान ही नहीं है, पाप का क्या स्टैंडर्ड है, है ना। लोग सोचते हैं कि किसी ने बहुत बड़ा कोई मर्डर कर, कर दिया, कोई क्रिमिनल है तो वो पापी है, कोई हत्यारा है तो वह पापी है, और मैंने तो सिर्फ झूठ ही बोला होगा या मैंने कुछ लोभ लालच ही किया होगा, लेकिन उनको ये पता नहीं है उसका स्टैंडर्ड क्या है। तो गाइस, लोभ लालच हो या आज्ञा उल्लंघन हो या हत्या किया हो या और अन्य प्रकार के जो पाप हैं, जघन्य अपराध हैं, है ना, सब पाप की दृष्टि में आती है, पाप की श्रेणी में सभी आते हैं। लेकिन जब मैंने शास्त्रों का अध्ययन किया तो वेद उपनिषद को जब मैं पढ़ रहा था तो वहां पर ऋषि मुनि का जो कथन है वो इस प्रकार से है कि मनुष्य जो है जन्म से ही पापी है। वो इस प्रकार से है, उसका भावार्थ इस प्रकार से है कि हर एक मनुष्य आत्मभाव से शरीर को प्राप्त करता है और देह और इंद्रियों से संश्लिष्ट हो जाता है और फिर वो पापों से विद्ध हो जाता है। जब मनुष्य को ये देह मिलता है, शरीर मिलता है, और जब उसकी इंद्रियां उससे जब संश्लिष्ट हो जाती है, जब इंद्रियां उसमें डेवलप हो जाती है, तो वो उसी घड़ी पापों से वो विद्ध हो जाता है। तो गाइस, ये वेद उपनिषद का कथन है कि मनुष्य जन्म से ही पापी है। और फिर जब मनुष्य मृत्यु उपरांत ही, मतलब जब तक मनुष्य जिंदा रहता है और जब तक इंद्रियां उसके अंदर काम करती रहती हैं, जो भी हमारी इंद्रियां ज्ञानेंद्रियां हैं, है ना, उसी से इंसान के जीवन में पाप प्रवेश करता है। हम आंखों से देखते हैं, गुनाह करते हैं, हम लालच करते हैं, लोभ करते हैं, है ना, बहुत सारी सब पाप की श्रेणी में आता है। लिखा है दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान। अगर कोई लोग अभिमान करता है तो वो भी पाप है, है ना। कामः क्रोधस लोभस तथा तस्मात् एतत् त्रयं त्यजेत। काम, क्रोध, लोभ, ये सब जो है पाप की श्रेणी में आता है और इसे तत्काल प्रभाव से छोड़ देना चाहिए।
तो गाइस, जब उन लोगों से मैंने बातचीत की तो कहते हैं कि मैंने कोई पाप नहीं किया है तो मैं क्यों क्षमा मांगूं। तो उनके लिए यह है कि मनुष्य जन्म से ही पापी है और पाप क्षमा आपको प्राप्त करना पड़ेगा। बिना पाप क्षमा परमेश्वर की प्राप्ति नहीं है। जब तक आप पाप में दशा में पड़े रहेंगे तो आप परमेश्वर से दूर रहेंगे। बाइबल में लिखा है, संत पौलुस नए नियम की पुस्तक में कहते हैं, लोगों को रिमाइंड करते हैं इस बात को कि सबने पाप किया, सब परमेश्वर की महिमा से रहित है। सबने पाप किया, एक भी धर्मी नहीं है, लेकिन हमारे परमेश्वर का वरदान यीशु मसीह में है, अनंत जीवन है। पाप की मजदूरी मृत्यु है, लेकिन हमारे परमेश्वर का वरदान यीशु मसीह में हमें अनंत जीवन मिलता है। तो मैं आगे आपको बताऊंगा कि कैसे आप पापों से मुक्त हो सकते हैं, कौन आपको क्षमा करेगा। हमारे पूर्वज ऋषि मुनि कहते थे वेद संहिता की पुस्तक में, पितेव नः श्रृणु हुई मानः, पिता के समान आप हमारी प्रार्थना सुनो और आज ही हमें क्षमा करो, विलंब ना करो, अपने इस सखा को विलंब ना करो। वो पापों को दूर भगाने की कोशिश करते थे, परमेश्वर से प्रार्थना करते थे कि आप हमें क्षमा करो, क्या पता जाने अनजाने में कर्म विचार में मेरे से कोई गलती भूल चूक अपराध पाप हो गए तो मुझे आप क्षमा करो, और जो हमारा रिश्ता है, रिलेशन है, वो और उसको मजबूती प्रदान करो। तो गाइस, आप भी प्रार्थना करें। और आपको मैं बता दूं, यीशु मसीह स्वयं अपने मुंह से कहते हैं, उनका ये कथन है, ये बाइबल का नए नियम का वचन है, ग्रंथ, आ, सुसमाचार ग्रंथ का, उसमें लिखा है कि the son of man has authority to forgive sins, अर्थात मनुष्य के पुत्र को, अर्थात यीशु मसीह को पाप क्षमा करने का अधिकार है। तो गाइस, आप यीशु मसीह के पास आए, कम टू जीसस एंड आप अपने पापों को एडमिट करें, स्वीकार कर लें, है ना। लिखा है कि जो अपने पापों को मान लेता है तो वो परमेश्वर उसके पापों को क्षमा करने में वो विश्वास योग्य और धर्मी परमेश्वर है यीशु मसीह, है ना। कहेंगे क्यों यीशु मसीह कैसे पापों को क्षमा कर सकता है? तो मैं आपको बता दूं, यीशु मसीह ने आपके लिए और हमारे लिए, पूरे जगत के लिए उसने क्रूस पर अपना बलिदान किया है, है ना। शास्त्र में लिखा है, ग्रंथों में लिखा है, बिना रक्त बहाए क्षमा नहीं है, पापों की क्षमा नहीं है। Without shedding the blood there is no forgiveness. इसीलिए ग्रंथ शास्त्र में कई प्रकार के बलिदान का जिक्र होता था। वहां पर अलग-अलग जानवरों की बलि करते थे लोग, उसका रक्त बहा करके, सिर्फ यही था कि लोगों को, लोगों के पाप क्षमा हो जाए, इसलिए वो बलि करते थे ताकि वो दोष से मुक्त हो जाए, पाप से वो बरी हो जाए। लेकिन वो जो बलिदान होता था, लिखा है यज्ञोवा अवति तस्य सा छाया क्रियते, तांडे महाब्राह्मण की पुस्तक में, कि वर्तमान में जो यज्ञ हो रहा है वो असली महायज्ञ की छाया मात्र है। ये जो जानवर अभी बलि किए जाते हैं ये असली महायज्ञ नहीं, यज्ञ, असली यज्ञ नहीं है। असली महायज्ञ क्या? प्रजापति यज्ञ है। वो स्वयंभू सृष्टिकर्ता परमेश्वर स्वयं अपने आप को यज्ञ में बलिदान करेंगे और अपना रक्त बहाकर संपूर्ण मानव जाति का उद्धार करेंगे, वो उनको पापों से उद्धार करेंगे। वो प्रजापति यज्ञ, वो यीशु मसीह का क्रूस पर बलिदान होना है। वो परमेश्वर ने अपने आप को, स्वयंभू सृष्टिकर्ता परमेश्वर, जगतकर्ता प्रभु यीशु मसीह अपने आप को क्रूस पर जान दिया और अपना बहुमूल्य पवित्र गाढ़ा लहू बहाकर आपके और हमारे पापों के लिए उसने दंड को सहा है। अपना लहू बहाकर उसने हमें धो करके साफ किया है। तो गाइस, आप सिर्फ यीशु मसीह के पास आए, आप एडमिट करें, उसके पास अधिकार है, क्योंकि उसने एक बहुत बड़ा काम किया है।
उसने काम किया, उसने रक्त बहाया है क्षमा के लिए। कई लोग हैं जो वास्तव में अधर्म में, पाप में दशा में जीवन जीते हैं, है ना। कई ऐसे लोग हैं जो चोरी चकारी करते हैं, कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने मर्डर तक किया है, हत्या भी कर देते हैं और न जाने नाना प्रकार के धत्कर्म में पड़े हैं, है ना। तो मैं आपको बता दूं, आपके लिए भी है ये वीडियो। आप ये ना सोचो कि हमारा कुछ नहीं होगा। भाई, यीशु मसीह ने तमाम सब प्रकार के पापों के लिए अपने आप को बलिदान किया, अपना रक्त बहाया। उसके रक्त में, उसके लहू में इतनी सामर्थ्य है, ताकत है कि सब प्रकार के अपराध को क्षमा कर देगा। परमेश्वर पाप से घृणा करता है। वो परमेश्वर नहीं चाहता कि मनुष्य पाप में पड़ा रहे, लेकिन परमेश्वर चाहता है कि सबको मन फिराव का, पश्चाताप का अवसर मिले, सब अपने आप में पश्चाताप करें। तो गाइस, आप चाहे कितने बड़े पापी क्यों ना हो, आप आज ही पश्चाताप करें। परमेश्वर पापियों से प्यार करता है, पाप से घृणा करते हैं। तो गाइस, आप उस परमेश्वर पर के पास आए, यीशु मसीह के पास आए और आप अपने पापों को मान लें, तो वो आपको भी क्षमा करने में विश्वास योग्य और धर्मी परमेश्वर है। तो गाइस, आप विलंब ना करें और आज ही आप अपने पापों से पश्चाताप करें और परमेश्वर आपकी सहायता करेगा, आपके जीवन को पूरी रीति से बदल देगा, एक ट्रांसफॉर्म लाइफ आपको देगा। जैसे ही आप अंगीकार करते हैं, पापों की क्षमा के लिए परमेश्वर के पास आते हैं, तो वो परमेश्वर आपके जीवन को पूरी रीति से बदल देगा, आपका पुराना जीवन समाप्त कर देगा। आप किस दशा में जीवन जी रहे थे, आपको एक नया जीवन देगा, एक पूरा बदला हुआ जीवन यीशु मसीह आपको देने वाला है। तो गाइस, आप यीशु मसीह के पास आए और इस बात को आप अंगीकार करें, परमेश्वर मैं अपने पापों को जानता हूं और मैं अब उसको मान लेता हूं, आप मेरी मदद करो, आप मुझे क्षमा करो, आप मुझे यहां से इस दशा से, इस पाप में दशा से आप मुझे निकालो। तो सचमुच परमेश्वर महान है, वो आपकी मदद करेगा और आपको वो एक नया जीवन देगा, शाश्वत काल का, सनातन काल का जीवन देगा। तो गाइस, आप आज ही अपने घुटने को टेकें, आप कमरे में जाएं, द्वार को बंद करें और घुटने टेक कर उस परमेश्वर से, सर्वशक्तिमान ईश्वर, जगतकर्ता प्रभु परमेश्वर से आप प्रार्थना करें। आप उसका आज ही आह्वान करें, वो परमेश्वर आपको क्षमा करेगा और उसका सिंहासन आपके हृदय में होगा और आप एक परमेश्वर के साथ एक पीसफुल जॉयफुल लाइफ जिएं, एक फ्रूटफुल लाइफ जिएं। Thank you for watching this video. इस वीडियो को आप अपने प्रियों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इस चीज़ का आभास हो कि कैसे हमारे पाप क्षमा हो सकते हैं और किस प्रकार से सब पाप में दशा में जिंदगी को जी सकते, कैसे यहाँ से निकला जा सकता है। Thank you.